दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारी आज की एक और न्यू वीडियो में। और देखो आज की वीडियो जो है वो उन लोगों के लिए है जिनका बजट वैसे देखा है ज़्यादा नहीं है, उनका बजट जो मैक्स है साढ़े छः साढ़े सात लाख रुपए तक स्ट्रेच हो पाता है, इससे ज़्यादा ऊपर वो नहीं जा पाते। तो यहीं पे लोग काफ़ी कंफ्यूज होते हैं कि हमें कौन सी गाड़ी लेनी चाहिए। देखो इतना तो साफ है कि इतने बजट में आपके पास जो maruti ब्रांड है उन्हीं की गाड़ियाँ आ पाती है कि वही सबसे ट्रस्टेड है। यहाँ पर आप देख सकते हो काफ़ी सारी maruti की यहाँ पे गाड़ी खड़ी है। लेकिन अगर बात आती है कौन सी गाड़ी लेनी चाहिए, क्योंकि इतने बजट में आपके पास अब जो नई के टेन आ रही है वो मिल जाती है, यहाँ पे बाहर जैसा आप देख रहे हो एस्प्रेसो है वो मिल जाएगी, एट हंड्रेड आपको मिलती है, WagonR आपको मिल जाती है, और मेरे ख्याल से स्विफ्ट का भी बेस मॉडल यहाँ पर आ जाता है। तो कौन से आपके यहाँ पे परफेक्ट रहती है? तो मेरे हिसाब से यहाँ पे आपके लिए जो WagonR है वो सबसे परफेक्ट डील बन जाती है, क्योंकि यहाँ पे WagonR का अच्छा खासा वैल्यू फॉर मनी जो वेरिएंट है वो भी आता है। और ये उन लोगों के लिए भी ठीक है क्योंकि ज़्यादातर लोग जो कह रहे हैं कि उनको जो नई के टेन है इसका लुक अच्छा नहीं लग रहा और ये गाड़ी बहुत ओवर प्राइस कर दी, मतलब इसका टॉप मॉडल साढ़े छः लाख रुपए का आ रहा है। तो बंदा यही कह रहा है यार मैं साढ़े छः लाख रुपए के टेन में क्यों खर्च करूँ। वहीं पे स्विफ्ट का बेस मॉडल आ रहा है तो लोग कह रहे हैं यार बेस मॉडल यहाँ पे मिल रहा है। और जो एस्प्रेसो लोग कहते हैं मुझे एस्प्रेसो का लुक अच्छा नहीं लग रहा, ऊंची गाड़ी तो है लेकिन इसमें वो फील नहीं है, मज़ा नहीं है। और जो एट हंड्रेड है वहाँ पे आपको वैसी जो स्पेसिंग है वो जो कंफर्ट है वो नहीं मिल पाता। माइलेज ही देखो, हर बार माइलेज ही सबसे बड़ी बात नहीं होती, कंफर्ट हो गया, आपकी फैमिली के हिसाब से अफोर्डेबिलिटी, ये सब चीज़ों को भी देखा जाता है। तो यहाँ पे मेरे हिसाब से मेरा जो पर्सनल ओपिनियन है, WagonR आपके लिए सबसे बढ़िया डील बन जाती है अगर आप साढ़े छः सात लाख रुपए अगर खर्च करना चाहते हो तो ये गाड़ी बहुत अच्छा है। खाली शहर के अंदर ही नहीं, मतलब इस कार को अगर हाईवेज में भी लेके जाते हो, अपने कमर्शियली भी यूज़ करते हो, प्राइवेट के अलावा मतलब कमर्शियली भी इस कार को टैक्सी वैक्सी के लिए फिर सामान धोने के लिए यूज़ करते हो, हर चीज़ में फ़ायदेमंद आपके लिए रहती है। और अच्छी बात तो ये कि ये आपको हज़ार सीसी मिलती है, बारह सौ सीसी मिल जाती है, फोर सिलेंडर इसमें इंजन आता है। तो यहाँ पे जो रिफाइनमेंट है वो हज़ार सीसी इंजन से ज़्यादा अच्छा मिल जाता है। तो इसके बारे में बताऊंगा, ज़्यादा लंबी नहीं रखूंगा वीडियो को, इतना बताऊंगा क्यों मेरे हिसाब से ये जो गाड़ी है सात साढ़े सात लाख रुपए में आपके लिए बेस्ट डील बन जाती है अगर आपको के टेन हो गई, एट हंड्रेड जैसी गाड़ियाँ नहीं चाहिए। तो सबसे पहले इसका जो लुक है, मतलब इसका एक बार कंपेयर करो, इसकी जो गाड़ी की हाइट है, डिज़ाइन है वो बहुत अच्छा है, जिस वजह से अंदर आपको जो हेडरूम स्पेस है, कंफर्ट है वो बहुत बढ़िया मिलता है। मतलब रूमी रूमी फील आपको यहाँ पे मिलेगा। मतलब चेकआउट करो, इसकी जो हाइट है और यहाँ पे जो ब्रीजा खड़ी है दोनों की हाइट बराबर है, तो इस गाड़ी के समझ लो जो अंदर कंफर्ट है वो इसीलिए अच्छा मिल जाता है। यहाँ पे हेडरूम स्पेस बहुत बढ़िया मिलेगा। सामने देखो यहाँ पे केटन खड़ी है तो इससे कितनी छोटी लग रही है, ये देखो, ये हाइट में काफ़ी डिफरेंस है। ये गाड़ी इससे थोड़ी चौड़ी भी है, तो अंदर जो कैबिन स्पेस है वो वाकई में थोड़ा बढ़िया मिल जाता है इस कार में। और जबकि देखो साढ़े छः लाख में ये भी आती है, साढ़े छः लाख सात लाख रुपए में ये भी गाड़ी आती है। तो यहाँ पे जो कंफर्ट है वो आपको एक बढ़िया ही मिलता है। बाकी जैसे ये देख रहे हो ये वी एक्स आई मॉडल है, इसमें आपको बारह सौ सीसी का फोर सिलेंडर इंजन मिलता है। और माइलेज की बात करूँ तो यहाँ पे आपको पच्चीस का माइलेज मिलता है। तो माइलेज में यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है, मेंटेनेंस कॉस्ट यहाँ पे ज़्यादा नहीं आती है इस कार में। हाँ बाकी ये इस वी एक्स आई मॉडल में आपको फॉग लैम्प्स नहीं मिलते, वो खाली जो इसके टॉप मॉडल्स हैं उसी में मिलेगा। और ये अब जो गाड़ी है ये ड्यूल टोन में भी आती है, मतलब अगर आप इसके टॉप मॉडल में जाते हो बिल्कुल, तो वहाँ पे आपको ड्यूल टोन इफेक्ट मिल जाता है। ऊपर की जो रूफ है, ये पिलर्स हैं ब्लैक हो जाते हैं, तो वहाँ पे लुक आपको अच्छा भी मिल जाएगा। पर मेरे हिसाब से उतना ऊपर जाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप साढ़े सात लाख रुपये तक चले जाते हो इस गाड़ी में तो बहुत अच्छा खासा मॉडल इस कार में आपको मिल जाता है। और अगर इंजन की बात करते हैं, मैं एक बार इंजन खोल के दिखाई देता हूँ आपको। यहाँ से इसका जो इंजन है वो खोलेंगे आप तो ये देखो भाई, जैसे मैं कह रहा था ना, यहाँ पे आपको बारह सीसी का फोर सिलेंडर इंजन मिल जाता है और पावर ये आपको एटी एट बी और एक सौ तेरह न्यूटन मीटर ऑफ टॉर्क है, जो कि अच्छी खासी पावर निकल जाती है। अब कुछ लोग कहते हैं इतने प्राइस में तो देखो जो आपकी इग्निस है वही मिल जाएगी, वहाँ पे मेरे ख्याल से उसका जो डेल्टा मॉडल है, डेल्टा या फिर जो जेटा मॉडल है मैनुअल में, वो आपको मिल जाएगा। लेकिन यह है, हाँ वो गाड़ी काफ़ी अच्छी है, नेक्सा का थोड़ा प्रीमियम ब्रांड है, लेकिन उस गाड़ी में इस गाड़ी जितना जो कंफर्ट है और जो माइलेज है वो नहीं निकल पाता, क्योंकि पावर ऑलमोस्ट बराबर है, पावर में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, लेकिन जो क्या कहते हैं जो हैंडलिंग है और जो माइलेज है और जो रूम स्पेस है वो इस कार में ज़्यादा अच्छी मिल जाती है। बाकी ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे। यहाँ पे जिसमें कहता हूँ हाइट इसमें आपको अच्छी मिल जाती है, दरवाज़ों का साइज़ काफ़ी अच्छा है, देख रहे हो बहुत ईजिली आप इसको अंदर बाहर खोल सकते हो, काफ़ी बड़ा साइज़ है, विंडो का साइज़ बहुत बड़ा है, तो यहाँ पे आपको ऐसे अंदर बाहर होने में कोई भी दिक्कत नहीं है। और मैं कहता हूँ बहुत रूमी फील आप यहाँ पे करोगे, तो कैबिन स्पेस यहाँ पे बहुत अच्छी बन जाती है, हेडरूम स्पेस आपको अच्छा मिल जाएगा। साथ ही साथ ये गाड़ी है आपकी cng में भी आती है। अगर आप इसका L X I V X I model लोगे तो वो आपको cng में मिल जाता है। अगर मैं बात करूँ तो वैसे cng लेना मत वो, क्योंकि पेट्रोल मॉडल से थोड़ा आपको एक्सपेंसिव पड़ता है, खाली माइलेज के चक्कर में आपको एक बूट स्पेस नहीं मिलती है। लेकिन अगर आप लेना चाहते हो तो इसमें cng में इसका vxi model लेना, क्योंकि इसमें आपको vxi वाले सारे फीचर्स मिल जाएंगे, lxi में वो मज़ा नहीं आ पाता। तो अगर cng ले रहे हो तो गो फॉर vxi model. बाकी इस vxi की मैं आपको एक बार डिग्गी दिखा देता हूँ। तो देखो इसमें पार्सल ट्रे का भी ऑप्शन है और इसमें आपको I think 340 से 350 लीटर की बूट स्पेस मिलती है, तो अच्छी खासी स्पेसिंग है, काफ़ी सारा स्टफ यहाँ पे कैरी कर सकते हो, क्योंकि इस रेंज में जो गाड़ियाँ आ रही हैं उनमें ज़्यादा स्पेसिंग आपको नहीं मिल पाती। मैक्स टू मैक्स खींच खाच के 290 तक की या 300 तक की बूट स्पेस आपको मिलती है। और इसमें देख रहे हो इवन आपको 60-40 स्प्लिट सीट का भी ऑप्शन मिल जाता है। तो स्पेसिंग के मामले में गाड़ी बहुत अच्छी है। अगर आपकी फैमिली में बच्चे ढेर सारे, अगर 4-5 बच्चे हैं तो पीछे बहुत आराम से बैठ जाएंगे, 5 लोग हैं तो भी इस कार में बहुत कंफर्टेबल होकर बैठ सकते हैं, सामान लगेज है उसको भी अच्छे से यहाँ पे कैरी कर सकते हो। तो शहर के अंदर चलाने के हिसाब से गाड़ी काफ़ी बढ़िया है और हाईवेज में भी काफ़ी अच्छे से मेंटेन होकर चलती। पीछे 2 पार्किंग सेंसर्स मिल जा रहे हैं, हाई माउंट स्टॉप लाइट मिल जाएगा, काफ़ी बड़ी यहाँ पे ब्रेक लाइट आपको मिलती है।
और इसका लास्ट जो इंटीरियर है वो दिखाता हूँ मैं आपको, जो स्पेसिंग है वो कैसी है देखो। इसमें सीट्स का जो एंगल है वो बहुत अच्छा है। अगर मैं इग्निस की बात करता हूँ ना, हाँ भले वो प्रीमियम गाड़ी, लेकिन उसकी पीछे की सीट का कंफर्ट उतना अच्छा नहीं है। सीट थोड़ी सी सीधी है, यहाँ पे जो एंगल है इनका वो बहुत अच्छा आपको मिलेगा। तो पीछे देख लो तीन लोग बहुत आराम से अंदर थाई सपोर्ट, बैक सपोर्ट और हेड सपोर्ट सब कुछ बहुत बढ़िया है यहाँ पे। जबकि ये सीट है मैंने एडजस्ट नहीं कर रखी है, भगवान जाने अपने हिसाब से एडजस्ट हो रखी है। लेकिन यहाँ देख रहे हो लेग रूम स्पेस यहाँ पे भी अच्छा खासा मिल रहा है और मेरी हाइट छः फीट है, तब भी यहाँ पे देखो मैं थोड़ा आराम से बैठता हूँ इस तरह से, तो यहाँ पे इनफ स्पेसिंग है कि मेरे जैसे यहाँ पे दो लोग और आएंगे। तो इसलिए जिनका बजट कम है, ज़्यादा स्ट्रेच नहीं कर पाते हैं, उन लोगों के लिए एक फैमिली के हिसाब से छोटी एक काफ़ी बढ़िया गाड़ी बन जाती है। देखो पीछे की तरफ से फ्रंट का व्यू कुछ इस तरह से मिलता है। बाकी यहाँ पे देख रहे हो आपको स्पीकर मिल जाते हैं, पावर विंडो के कंट्रोल्स आपको मिल जाएंगे, वाटर बॉटल होल्डर आपको मिलता है, पीछे आपको फिक्स ग्रैब हैंडल्स मिल जाते हैं। और हेडरेस्ट ज़्यादा बड़ी नहीं है तो हेड सपोर्ट को जो है, हेडरूम स्पेस तो अच्छा है, हेड सपोर्ट को डिसेंट ही मैं कहूँगा लंबे लोगों के हिसाब से। अभी वो फ्रंट सीट दिखाता हूँ आपको। देखो अंदर जाने से पहले दिखाता हूँ, इस मॉडल में आपको जो रिमोट की का ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पे आपको सेंटर लॉकिंग का ऑप्शन मिलेगा, लॉक अनलॉक का जो फंक्शन है वो मिल जाता है। अनलॉक करने पे इस तरह से आवाज़ भी आपको मिलेगी। अब देखो यहाँ पे सीट इस तरह से मिलती है, एडजस्टेबल हेडरेस्ट नहीं है, लेकिन इनकी हाइट काफ़ी अच्छी है। तो देखो आगे की सीट में भले एडजस्टेबल हेडरेस्ट हो ना हो, पीछे की सीट में वैसे होनी चाहिए। अगर आपने बड़े वाले भी देखें तब भी आपको कंफर्ट वैसा ही मिलता है। अच्छा, यहाँ पे सीट काफ़ी अच्छी है, अगर आप हेल्थी भी हो ना तब भी आराम से यहाँ पे बैठ जाओगे। पावर विंडो की कंट्रोल्स आपको मिल जाते हैं, चेक करते हैं यहाँ पे। तो देखो भाई वन टच डाउन वाला जो फंक्शन है वो भी इसमें आपको मिलता है। बाकी देखो फीचर्स तो सब वही है, बस वही कि उतनी ही प्राइस में आपको एक काफ़ी अच्छी, एक अफोर्डेबल और एक फैमिली वाली गाड़ी मिल जाती है। अंदर दिखा दूँ एक बार व्यू आपको, तो देखो इस तरह से व्यू आएगा। इंफोटेनमेंट सिस्टम जो इस टाइप से मिलता है, इसमें आपको ऑक्स और ये क्या कहते हैं यूएसबी का पोर्ट मिल जाएगा इस तरह से, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी आपको मिल जाती है, मैनुअल एसी मिल जाता है, ट्वेल्व वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट मिल जाता है, फाइव स्पीड का गियर बॉक्स यहाँ पे आता है और डिसेंट यहाँ पे जो इसका साइज़ है वो मिल जाएगा। और सेफ्टी फीचर्स भी वही हैं, दो एयरबैग्स मिल जाते हैं। हाँ, अगर आप जैसे नीचे के मॉडल लेते हो, जैसे इसका जो एल एक्स आई मेरिट लेते हो वहाँ नीचे लोगे तो वहाँ पे सिंगल एयरबैग आता है, लेकिन इस मॉडल में आपको दो एयरबैग्स मिल जाते हैं, ए बी एस मिल जाएगा, ए बी डी, ऐसे जो बेसिक फीचर्स है वो सभी आपको मिलते हैं। और स्पीडोमीटर इस तरह से दिखता है। लेकिन सही में सीटिंग कंफर्ट मुझे बहुत प्यारा लगा यार। मतलब अगर मैं मैं केटन में भी बैठ चुका हूँ, एस्प्रेसो में बैठ चुका हूँ, लेकिन वैसा कंफर्ट उन गाड़ियों में नहीं है जो इस कार में आपको मिल जाता है। लाइट खाली फ्रंट में दे रखी है, काफ़ी बड़े यहाँ पे आप दे रखे हैं। और जो ओआरवी का साइज़ है ना भारी यहाँ पे, ये भी काफ़ी अच्छा, इलेक्ट्रिकली इनको आप एडजस्ट कर सकते हो, लेकिन फोल्ड आपको इनको मैनुअली करना पड़ेगा इस तरह से। लेकिन सही है यार, मतलब अगर आप सात लाख रुपए मैक्स टू मैक्स खर्च कर सकते हो अपने हिसाब से, तो आपके लिए ये गाड़ी बेस्ट डील है। भले आप हाईवे के हिसाब से देखते हो या फिर आपकी रनिंग बहुत ज़्यादा है, शहर के अंदर देखना है, छोटी फैमिली है, फैमिली के हिसाब से एक गाड़ी देखनी है, तो इन कारों से बढ़िया है कि आप इस कार पे आ सकते हो, बहुत बेटर डील आपको मिल जाएगी। बाकी अगर आपको वैसे जाना नहीं गाड़ी में कितने ऑफर्स चल रहे हैं, क्या क्या ऑफर्स आने वाले हैं, अब दिवाली का टाइम आ चुका है, अगर आपको ऑफर्स जानने हैं, प्राइस कितना है, बुकिंग अमाउंट कितनी है, वेटिंग पीरियड कितना है, तो इनका नंबर मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, इनको आप कॉन्टैक्ट करना, इन चीज़ों के बारे में ये आपको अच्छे से बताएंगे। और भाई मैं तो आपको वैसे यही रिकमेंड करूंगा अपनी तरफ से कि इस कार को लेना ज़्यादा फ़ायदे का सौदा है इन कारों के मुकाबले। तो अगर आपको मेरी बात सही लगी तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। और Instagram का लिंक भी मैंने नीचे दे रखा है, तो वहाँ पे भी आप हमको फॉलो कर सकते हो। और कोई क्वेरी है तो उसका भी कमेंट में हम आपको रिप्लाई कर देंगे, बस कमेंट जरूर करना। तो बहुत जल्द मिलते हैं आपको ऐसी और नई वीडियोस के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।